जय श्री कृष्ण। प्रथम सेवक दामोदर दास हरसानी, वार्ता प्रसंग छः, सात व आठ। बोलो श्री गोवर्धन नाथ की जय। बोलो श्री गिरिराज धरण की जय। बोलो श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय। बोलो श्रीमद वल्लभाधीश की जय। बोलो श्री गुसाई जी परम दयाल की जय। शिक्षा सागर श्री हरिराय महाप्रभु की जय। बोलो चौरासी वैष्णव की जय। वार्ता प्रसंग छः। और दामोदर दास को श्री आचार्य जी तीसरे दिन दर्शन देते, मार्ग की रहस्य वार्ता कहते, ऐसी कृपा करते। और कदाचित तीसरे दिन दर्शन न हो तो ता दिन दामोदर दास के पेट में पीड़ा बहुत होती, अत्यंत कष्ट पावते। और पाछे दर्शन हो तो तब तत्काल कष्ट निवृत्त हो जातो। ऐसी भांति केतेक वर्ष पर्यंत श्री आचार्य जी दर्शन दीनो, ऐसी कृपा करते। जो बात होती सो सब दामोदर दास श्री गुसाई जी के आगे कहते और मार्ग के प्रकार की वार्ता अहर्निश करते। श्री गुसाई जी दामोदर दास के ऊपर बहुत कृपा करते और कहते, जो दामोदर दास के हृदय में श्री आचार्य जी महाप्रभु सदा विराजे हैं। भाव प्रकाश। दामोदर दास को तीसरे दिन श्री आचार्य जी दर्शन देते, ताको हेतु यह है जो तीन दिन लो दर्शन को आवेशता में मगन रहते, तीसरे दिन शरीर की सुधि होती, सो विरह कष्ट होतो, सो दर्शन करी फेरी स्वरूपानंद में मग्न हो ही जाते। वार्ता प्रसंग सात। और पहले दामोदर दास श्री गुसाई जी की आधी गादी दाबी के बैठते, सो एक दिन श्री आचार्य जी महाप्रभु ने देखियो, तब श्री आचार्य जी ने दामोदर दास से पूछी, जो दमला तू श्री गुसाई जी को कहा करी के जानत है? दामोदर दास ने कही, जो महाराज हो तो इनको तुम्हारे पुत्र करी के जानत हूँ। तब श्री आचार्य जी महाप्रभु दामोदर दास सो कहे, जो जैसे तू मोको जानत है तैसे इनको स्वरूप जानियो। वार्ता प्रसंग आठ। एक समय श्री गुसाई जी बैठे हैं, तब दामोदर दास ने कही, महाराज अपनो मार्ग निसंगता को नाही रूप प्रकट करता है। एक समय श्री महाप्रभु जी पोड़े हते, तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप कहे, जो जीव को उद्धार करो, लीला करता अवलंबन, सुधि करता उद्दीपन भाव, या प्रकार डेढ़ श्लोक कहे। श्रावणस्यामले पक्षे एकादश्यां महानिशि साक्षात भगवता प्रोक्तम तदक्षरश उच्यते। ब्रह्म संबंध करणात् सर्वेषां देह जीवयोः। यह डेढ़ श्लोक में सब आयो। भाव प्रकाश। सो अभिप्राय कहत हैं, श्रावण महीना के पति भगवान हैं, एक अमल जो उजियारो पक्ष भक्त जनन को है, तीन एकादशी को दिन प्रभुन को है। एकादश्याम एकादश इंद्रिय की सिद्धि भक्तजनन को कराइवे को। महानिशी जो अर्धरात्रि रासलीला में साक्षात भगवान सो निशंक होई रहस्य वार्ता करत हैं लीला में, तैसे ही आचार्य जी सो बोले, सगरे अक्षर कहत हैं। यहाँ ताई श्री आचार्य जी ऊपर भाव। श्री गोवर्धन नाथ जी अब कहे ब्रह्म संबंध कराओ सबको देह जीव को। ताते जो भक्ति मार्ग के विस्तार की आज्ञा है सो तुम करो। अज्ञान जीव है याही ब्रह्म संबंध ते दोष जाएंगे अंगीकार कराए। एक श्लोक में लीला, आधे श्लोक में मार्ग की रीति सब इनमें आयो। या प्रकार श्री गुसाई जी सो दामोदर दास ने कहो। ता पाछे दामोदर दास की सहायता सो आपने श्रृंगार रस मंडन ग्रंथ कियो। जय श्री कृष्ण।